तो कैसे हैं आप सब हमारा साथवे अध्याय के महात्म में तक हम समाप्त कर चुके हैं तो अब हम साथवा अध्याय प्रारम करते हैं ओम श्री परमात्मने लमाह साथवा अध्याय श्रीमन भगधरी का उसके उप्रांद श्री कृष्ण बगवान बोले है पार्थ तुम मेरे मन में अनन्य प्रेम से आसक्त हुए मन वाला और अनन्य भाव से मेरे परायन होकर योग में लगा हुआ मुझको संपोर्ण विदूती बल एश्वर्यादी गुणा से युक्त सबका आत्मरू जिस प्र इसे आट प्रकार से विभक्त हुई मेरी प्रकृती हैं यह आठ प्रकार के भेदों वाली को अपरा है अर्थात मेरी जड प्रकृती है और है महाबाहूप, इससे दूसरी को मेरी जीव रूपा परा अर्थात चेतन प्रकृती जान की जिससे यह संपूर्ण जगत धारन किया जाता है हे अर्जुन तु ऐसा समझ कि संपूर्ण भूत इन दोनों प्रकृतियों से ही उत्पत्ति वाले हैं और मैं संपूर्ण जगत का उत्पत्ति तथा प्रलेरूप हूँ अर्थात संपूर्ण जगत का मूल कारण हूँ इसलिए हे धनंजय मेरे से सिवा किंचित मात्र भी दूसरी वस्तु नहीं है यह संपूर्ण जगत सूत्र में सूत्र के मणियों के सत्रश मेरे में गुथा हुआ है हे अर्जुन जल में मैं रस हूँ तथा चंद्रमा और सूरी में मैं प्रकाश हूँ और संपूर्ण वेदों में ओंकार हूँ तथा आकाश में शब्द और पुरुषों में पुरुषत्व हूँ प्रत्वी में पवित्र गंध और अगनी में तेज हूँ और संपूर्ण भूतों में उनका जीवन हूँ अर्थात जिससे वे जीते हैं वह मैं हूँ और तपस्वियों में तप हूं हे अर्जुन तु संपूर्ण भूतों का सनातन कारण मेरे को ही जान मैं बुद्धिमानों की बुद्धी और तेजे स्वियों का तेज हूं हे भरत श्रेष्ट मैं बल्वानों का आसक्ती और कामनाओं से रहित बल अर्थात सामर्थे हूं और सब भूतों में धर्म के अनुकूल अर्थात शास्र के अनुकूल काम हूं और भी जो सत्व गुण से उत्पन होने वाले भाव हैं और जो रजो गुण से तधा कमो गुण से होने वाले भाव हैं उन सब को तु मेरे से ही होने वाले हैं ऐसा जान परंतु वास्तों में उनमें मैं और वे मेरे में नहीं है गुणों के कारे रूप सात्विक राजस और तामस इन तीनों प्रकार के भावों से अर्थात राग दुए शादी विकारों से और संपोर्ण विश्यों से यह सब संसार मोहित हो रहा है इसलिए इन तीनों गुणों से परे मुझह अविनाशी को तत्व से नहीं जानता क्यूंकि यह अलोकिक अर्थात अतियदभुत त्रिगुण मही मेरी योग माया बड़ी दूस्तर है परंतु जो पुरुष मेरे को ही मिरंतर भचते हैं वे इस माया को उलंगन कर जाते हैं अर्थात संसार से तर जाते हैं ऐसा सुवम उपाय होने पर भी माया द्वारा हरे हुए ज्यानवाले और आसुरी स्वभाव को धारण किये हुए तथा मनुश्यों में नीच और दूशित कर्म करने वाले मूड लोग तो मेरे को नहीं भचते हैं हे भरत्वनशियों में श्रेष्ट, अर्जुन, उत्तम कर्म वाले अर्थार्थी, आर्थ, जिग्यासु और ज्यानी, अर्थात, निश्कामी ऐसे चार प्रकार के भक्तजन मेरे को भजते हैं उनमें भी नित्य मेरे में एक ही भाव से स्थित हुआ अनन्य प्रेम भक्ती वाला ज्यानी भक्त अति उत्तम है, क्योंकि मेरे को तत्व से जानने वाले ज्यानी को मैं अत्यांत प्रिये हूँ, और वह ज्यानी मेरे को अत्यांत प्रिये है, यत्यपी ये सब ही उदार हैं, अर्थात श्रत्ता साहित मेरे भजन के लिए समय लगाने वाले होने से उक्तम है परन्तु ज्यानी तो साक्षात मेरा सुरूप ही है ऐसा मेरा मत है क्योंकि वह स्खिर गुद्धी ज्यानी भक्त अति उत्तम गती सुरूप मेरे में ही अच्छी प्रकार से थै जो बहुत जन्मों के अंत के जन्म में तत्व ग्यान को प्राप्त हुआ ग्यानी सब कुछ वासुदेव ही है अर्थात वासुदेव की सिवान्य कुछ है ही नहीं इस प्रकार मेरे को भजता है बह महात्मा अति दुरलब है हे अर्जुन जो विश्या सक्त पुरुष है वे तो अपने सुभाब से प्रेरे हुए तथा उन उन भोगों की कामना द्वारा ज्यान से प्रष्ट हुए उस उस नियम को धारण करके अर्थात जिस देवता की पूजा के लिए जो जो नियम लोक में प्रसद है उस उस नियम को धारण करके अन्य देवताओं को भजते हैं अर्थात पूजते हैं जो जो सकामी भक्त जिस जिस देवता के स्वरूत को श्रता से पूजना चाहता है उस उस भक्त की मैं उस ही देवता के प्रती श्रता को स्थिर करता हूं वह पुरुष उस श्रदा से युक्त हुआ उस देवता के पूजन की चेश्टा करता है और उस देवता से मेरे द्वारा ही विधान किये हुए उन इच्छित भोगों को निसंदेह प्राप्त होता है परंतु उन अल्प बुद्धी वालों का भैफल नाशवान है तथा वे द कुद्धी ही पुरुष मेरे अनुत्तम अर्थात जिससे उत्तम और कुछ भी नहीं ऐसे अभिनाशी परंभाव को अर्थात अजन्मा अभिनाशी हुआ भी अपनी माया से प्रकट होता हूँ ऐसे प्रभाव को तत्व से न जानते हुए मन इंद्रियों से परे मुझ अपनी योग माया से छेबा हुआ मैं सबके प्रत्केक्ष नहीं होता हूँ इसलिए यह अज्यानी मनुष्य मुझ जन्म रहित अभिनाशी परमात्मा को तत्व से नहीं जानता है अर्थात मेरे को जन्म मरने वाला समझता है हे अर्जन पूरुम में व्यातीत हुए और वर द्वेश से उत्पन हुए सुख दुखादी द्वन्द रूप मोह से संपूर्ण प्राणी अति अज्यानता को प्राप्त हो रहे हैं परन्तु निश्कांत भाव से श्रेष्ट कर्मों का आचरण करने वाले जिन पूरुषों का पाप नश्ट हो गया है वे राग द्वेश आत्म को और संपूर्ण कर्म को जानते हैं जो पुरुष अधि भूत और अधिदैव के सहित तथा अधियग्य के सहित सबका आत्म रूप मेरे को जानते हैं अर्थात जैसे भाप बादल धूम पानी और बर्फ यह सभी जल्द सुरूप हैं वैसे ही अधिभूत और अधियग्य आधि सबकुछ वासुदे स्वरूप हैं ऐसे जो जानते हैं वे युक्ति चिप्त वाले पुरुष अंतकाल में भी मुझको ही जानते हैं अर्थात प्राप्त होते हैं इति श्रीमत भगवत बीता रूपी उपनिशा देवं ब्रह्म वित्या तथा योग श